मैं आपको एक कहानी से बात शुरू करता हूँ, एक स्टोरी से बात शुरू करता हूँ, रियल स्टोरी, स्टोरी से इसलिए कि स्टोरी से बात समझ में जदा आती है, और As a parent, मेरा एक बेटा है, 17 का होने वाला है, नहीं होने वाला नहीं, हो गया है, तीन दिन पहले हो गया है, अभी यह भी हुआ है तो 17 की उम्र आप जानते हैं सबसे खतरना पूती है आप लोग भी लगदोग उसके आस्पस होंगे या अभी यह भी उससे निकले होंगे Most Difficulty is this, 16, 18, 19 इस उम्र में आपके हर्मोन्स इतना ज्यादा जंप करते हैं कि मूट स्विंग्स बहुत ज़दा होते हैं आपको अपने दोस्तों से बात करके इतना सुकून मिलता है, पेरेंट्स दुश्मन नजर आते हैं इस उम्र में पेरेंट्स को अच्छी बात भी कहें तो लगता है कि यह क्यों मन्हूस लोग अमारे गर में रहते हैं, क्यों ऐसी खराब-खराब बात बोलते हैं, they don't understand, they are outdated people, ऐसा मन में भाव आता है, सब को आता है आपको आ रहा है तो पहली बार नहीं आ रहा है, आज से 30 साल के बाद आपके बच्चों को भी आएगा आपके बारे में एकदम उतने इंटेंशिटी से आएगा जितना आपको आता है जितना आपको लगता है कि आपके पेरेंट्स बिल्कुल नहीं समझते, आपके बच्चे आपके बारे में यहीं सोचेंगे तीस साल बात एकदम इटरनल टूथ है जिसको आप रोक नहीं पाएंगे आपकों की एज में जो सबसे बड़ी चिंता मुझे होती है जिससे मैं अपने बेटे से बात करता हूँ तो मैं तो एक बहुती खराब पेरेंट हूँ खराब पेरेंट का मतलब मैं कभी कहता ही नहीं के पढ़ो कभी कहता ही नहीं के टॉप करो मैं कभी नहीं कहता हूँ मैं सिर्फ यह कह दो कि बेटा हर साल एक क्लास पास करते रहो काफी है बस इतनी sound preparation मत करना कि मैं आट्षवी क्लास दो बार में करूँगा ऐसा मत करना एक ही बार में कर लो और मैं कभी percentage कूछूँगा नहीं आप से मैं पूछता देता है लेकिन मुझे उसमें इंट्रेस्ट है नहीं whatever percentage he gets and we also have a daughter I mean I'm not the biological father she is a relative's daughter so she lives with us हम दोनों बच्चों से बोलते हैं कि हम कभी नहीं पूछेंगे percentage के नाम पूछते हैं ना हमारे interest हमारे interest के अब इस बात में हैं कि वो बहतर human beings बन जाए क्योंकि मैंने जिंदगी को बहुत अच्छे से देखा है और मैं एक बहुत ही खराब student रहा हूँ स्कूल में बहुत बदमाश, शिलारती, कम पढ़ने वाला और दिमाग इतना था कि 10 दिन, 20 दिन पढ़के अच्छे नमबरा ही जाते थे तो मेरे दिमाग कहता था कि जो कम 10 दिन के उसके लिए साल क्यों खराब करूँ जब 10 दिन में होई जाता है तो 10 दिन खराब करेंगे उस और दूसरी बात और दा इयर्स मैंने ये सीशी है कि जो मैंने स्कूल में पढ़ा था उसमें से बहुत कम जिन्दगी में काम आता है मैंने ट्रिगोनोमेटरी पढ़ी मेरे जिन्दगी में कभी काम नहीं आई मैं कभी ठीटा बीटा लगा ही नहीं पाता कहीं पर भी आज तक यूज नहीं किया मैंने छीटा कहा थी, यूज करूँ, कामें नहीं आया, मैंने दुनिया बर के नक्षे रटे थे स्कूल में, कहीं काम नहीं आये, जब किसी देश में भूनने जाता हूँ, महा का नक्षा देख लेता हूँ, और बच्पन वाला याद भी नहीं आता, फिर इसे देखना पड़ है, वो और चीज़ी, मैं उस पर ज़्यादा बात करना हूँ, लेकिन मेरी चिंता ऐजे पेरेंट, और क्योंकि आप बच्चे उसी उम्र में हैं, मैं लगभा पचास साल का हूँ, तो आप मेरे लिए लगभा उसी रोल में हैं, कि आप मेरे बच्चे जैसे हैं, क्योंकि जो बच्चे होते हैं, अपने पेरेंट्स के नफरत करते हैं, दूसरों के पेरेंट्स की सुन लेते हैं बात, तो आप मेरी बात सुन लेंगे, अपने घर में ने सुनेंगे, जैसे मेरा बेटा मेरी बात में सुनता है, वो शैदी यहां, सी-म्स आप की बात सुन लेगा, तो द जब भी कोई काहनी सुरा तो नाम जग है, वो सब बदल देता हूं, ताकि किसी की प्राइवेसी पर हमला ना हो, सब की राइट टू प्राइवेसी है ना, एक बच्चा था, जिसको मैं जानता हूं, बच्छमन से जानता हूं, बहुत ही जबरदस्त, आर्टिस्टिक बच्चा म्यूजिक का उस्ताद, उसके घर में लगबख सब लोग म्यूजिक के उस्ताद थे, इंस्टुमेंटल म्यूजिक, वोकल म्यूजिक हर चीज में अच्छा, पढ़ने में भी ठीक, बढ़िया, और जब हम स्कूल में थे, वो मेरी क्लास में तो नहीं था, थोड़ा सा अलग क्लास में था, पर स्कूल में बहुत पॉपलर था, बिंग इंटु म्यूजिक, आई वोसिन डिबेटिंग, वोस इंटु म्यूजिक, और बाद में उसनी उमारे स्कूल छोड़ भी दिया, कुछ समय के बाद, फिर वो कहीं और चला गया, फिर मेरा मिलना नहीं हुआ, उस सम कर जुए था, उसके बाद अचानक मुझे एक भचबन का दोस्त मिला, जिस मुझे एक, इंटृस्टिंग, इंट्रस्टिंग क्या डिवास्टएटिंग बाद बताई, तो बात चल ले ती, कि स्कूल के दोस्त कहां कहां हैं, क्या तर रही हैं, तो बातों बातां में उसका जिक्र भी आया तो मैंने बड़ी उमीद से पूछा मैंने का वो तो बॉंबे चला गया होगा फिल्म इंडस्ट्री में चला गया होगा तो बेर दोस्ते ने पूछा कि तुम्हें नहीं पता उसके बारे में हैं मैंने का नहीं उसने का यार वो जेल में है and he was one of the most creative students of our school मैंने का जेल में क्यों है बोड़ी सच में नहीं पता मैंने का सच में नहीं पता मुझे लोग graduation करने के लिए जब गया तो पता नहीं क्या हुआ उसकी थोड़ी संगती खराब हो गई bad companies का हम बोलते हैं जो इस उम्मर में अच्छी लगती है वही वाली college life में थोड़ी बहुत bad company सबकी होती ही है हलकी फुलकी होती है एक सामाने बात है अच्छा बच्चा बच्चा ना रहे ये भी तो अच्छी बात है ना थोड़ा बच्पन तो जीना भी चाहिए थोड़ा शरागते करने भी चाहिए पर किसी किसी का दुरू भाग्य होता है कि ज्यादा हो जाता है उसके साथ ऐसा हुआ मरब हजार लोग जाएंगे तो नमेंसे एक आद वापस आएगा वो भी इतने मुश्किनों से जो अल्मस्ट इंपॉसिबल है I have seen many such cases social welfare departments में मेरे कई दोस्त ओफिसर से तो मैं उनसे जब पूछता हूँ बताते हैं मैंने ऐसे लोगों को देखा है दस-दस साल से struggle कर रहे हैं addiction से बाहरा हैं कि नहीं हैं बाहरा है खत्म हो गए है उस बच्चे को डुक्ष की आदर पड़ जाए college में जाके parents को पदा है नहीं था तो जब parents को भनक लगी तो उसको दबाव बनाए कि तुम घर आजब अब वो जिस company में था दोस्तों वाली company में बहाँ अब drugs बहुत महेंगे होते थे पैसे घर से बहुत कम आते उसे जितने पैसे एक middle class family दे सकती है अब वो घर से ज़्यादा पैसे मांगने लगा पैसे मिलते नहीं थे उसको अपने ही घर के लोगों पर गुस्ता आने लगा तो एक बर वो अपनी घर आया हुआ था चुटियों में और वहाँ भी वो कुश-कुश करता रहता था उसके पैरेंट्स ने उसको बहुत समझाया कि बेटा ऐसा मत करो और एक दिन इस बात पर जगडा बढ़ गया आप पैरेंट्स की चिंता समझेंगे आज से तीस साल बात जब आपके बच्चे की सेज में होंगे आपकी नानी मर जाएगी उस समय नानी मरन एक मुहावरा है इस समतले बहुत चिंता में रहेंगे उस समय आप और उस दिन पता नहीं क्या हुआ एक जगडा हुआ क्योंकि जो एडिक्शन की शिकार है उनका दिमग उनके कंट्रोल में नहीं होता है यहाँ तक जो डिंक करते हैं डिंक एक लेवल से ज़्यादा कर ले तो दिमग कंट्रोल से बाहर निकलने लगता है ड्रग्स में तो ये ऐलिमेंट बहुत ज़्यादा होता है और आधी रात को उसने क्या किया उसने अपने फैमिली के पांच लोगा मर्डर कर दिया मर्डर उसने खाने में जहर मिलाया लगभग सब लोग उससे मर गया एक मेंबर नहीं मरा क्योंकि उसने खाना खाया नहीं उस दिन तो उसको उसने अलग से मारा और ये बात है जब उसकी उम्रे लगभग 17-18 साल की थी या 19 के असपस रहा होगा उसके बाद उजेल गया मुझे उसके बाद से पता ही नहीं कि क्या हुआ फासी हुई या उम्र कैद हुई या क्या हुआ ना तो मुझे पता है ना मैं इंट्रेस्टीड हो जानने में मैं उसके नाम हम सब जानता हूँ एक दू क्लास स्कूल में ऐसी थी कि वो हम असपस थे जानते थे पहचानते थे दूसरे को मेरी सबसे बड़ी चिंता यह होती है बच्चों को लेकर किसी भी गलती से वो ड्रक्स में न चले जाएं आप सब से की रिक्वेस्ट करना हाथ जूड़के कुछ भी कर लेना यह मत करना बदमाशी करो शरारत करो थोड़ा इश्क विश्क होगा करो कोई दिक्कत नहीं किसी को चीट मत करना ड्रक्स में मत जाना क्योंकि इन रास्तों पर जाने के बद वापसी का रास्ता नहीं पूरी जिंदगी फत्म हो जाती है एक शायर में कहा है बस एक कदम गलत उठाता राह शौक में राह शौक का मतलब शौक के रास्ते पर चल पड़े थे बस एक कदम गलत उठा था राह शौक में मन्जिल तमाम उम्र मुझे ढूंडती रही मेरी मन्जिल जिन्दगी भर मुझे ढूंडती रही कहां सला गया सिर्फ एक गलती हुई थी और उसे गलती ने कहीं का नहीं चुड़ा आपको लग रहा होगा कि ये तो पापा जैसा है प्रीच कर रहा है मैं पापा डोन्ट प्रीच वाला भावमन में आ रहा होगा अपनों के पर मेरा कामी ये है मैं क्या करूँ मुझे जितनी चिंता अपने बच्चे की उतनी आपकी चिंता है तो मैं तो बोलूँगा आप मानेंगे नहीं मानेंगे ये आपकी मर्जी है लेकिन इश्वर ना कहरे कुछ गलती हुई तो बाद में आप इस बात को याद जरूर करेंगे कि किसी ने समझाया था हाथ जोड़कर और हम उसके बाद भी नहीं समझे थे कुछ भी करना उस रास्ते पर मन जाना और इस रास्ते पर रोग क्यों जाते हैं है इसकी जो साइकॉलोजी में सबसे बड़ा रिज़न है उसको पिएर गुरॉप प्रेशर कहते हैं पिएर गुरॉप का मतलब है अब के दोस्तों का गुरॉप गैंग जो डेवलप्मेंटल साइकॉलोजी है जो साइकॉलोजी स्टडी करती है कि बच्चे जैसे जैसे बड़े होते हैं उनकी साइकॉलोजी कैसे चेंज होती है इसको बोते हैं डेवलप्मेंटल साइकॉलोजी उसमें माना गया है कि यह जो एज है तीनेज ये गैंग एज है गैंग एज का मतलब तीन चार दोस्तों का ग्रूप होता है वो गैंग की तरह से उपरेट करता है एक दम सीक्रेट्स रहते हैं जुरूप में आपसे में बाता हैं करता हैं जैसी कोई आसवास से निकलता चुप हो जाते है उनको लगता है कि उनके पास कुछ सीक्रेट इंफर्मिशन दुनिया की ऐसी है जो मुसाद और रौ और इनी सब के पास होती हैं किसी के पास नहीं होती है जबकि वो जो बात कर रहे होते हैं उनके पेरेंट्स वो बात 30 साल बदे कर चुके हैं वो ऐसी कोई एक दूसरे पर ऐसा भरोसा पेरेंट्स पर ऐसा अविश्वास ऐसा उनको खारिच करने की टेंडेंसी नौर्बल बात है कोई खास बात नहीं है इस उम्रे में सामानने बात है पर डेवलोप्मेंटल साइकोलोजी जब हम पढ़ते हैं तो उसमें कहते हैं जब भोख लगे कुछ खाना खिला दे शुरू के छे महीने इन दोनों जरूरतों को जनरली उसकी माही पूरा करती है तो उसको धिरी धिरी रखते है कि जो मा है न यही मेरा सब मुझ है और मा की हर बात को फॉलो करता है वो छे महीने के बाद थोड़ा सा बाहर का खाना घर के बाकी मेंबर्स का असरपड़ में लगता है दो साल के बाद जब बच्चा पहली पर स्कूल जाता है दो या तीन साल के बाद तो आप देखें कि प्राइमरी स्कूल में टीचर्स आम तरुपे महिलाएं होती हैं women होती है, males नहीं होते है उसके दो reason है एक तो males में तनी patience होती नहीं आम तुर पे अपना ही बच्चा हो तो दो मिनिट के लिए चिकोटी काटना प्यार करना ठीक है दो मिनिट के बाद भी जेल बाते है वो और बच्चा अगर रोने लगे उनके चश्मा उतार के मारे थपड़ मार दे, मूझ खीच ले इरिटेट हो जाते हैं पाँच मिनिट के बाद तो बच्चा पिटता ही पिटता है अपने बाप के हाथ हो इसलिए बच्चे भी बाप के पास कम जाना पसंद करते हैं, जाते हैं एक दो मिनिट के लिए फिर भागाते हैं आसे इनको पता है कि ये जो ब्रेक इवन होने वाला टाइम आ गया है अब इस टाइम पर निकल जाना चाहिए मदर्स में बाइलोजिकली भी और कल्सरली, सोशली भी ये वैल्यू जादा डेवलिप हो जाती है कि वो जेल लेती हैं उस बच्चे की परिशानियों को बच्चे बहुत परिशान करते हैं अगर अब मुझसे पूछे इस दुनिया में सबसे मुश्किल काम क्या है सबसे मुश्किल है बच्चे कोई काम नहीं है छटी का दूद याद दिला देते हैं बच्चे बच्चे को पालने से मुश्किल दुनिया को कोई काम नहीं है और वो काम जनरली हमारे घरों में मदर्स करती है जिनका ही तिहास में नाम नहीं लिखा जाता जबकि सबसे महत्मून काम घर के अंदर वो कर रही है इस बात की बहुत वैल्यू है कई चिका पेरिंट्स मतलब फादर्स भी कर रहे हैं कुछ अद तक लेकिन जनरली दुनिया में ज़्यादा यह काम अभी तक महिलाओं के आत्म जाता है जब बच्चा स्कूल जाता है तो इस स्कूल जाने के बाद आप देखें जो लेडी टीचर होती है जिसको बच्चा प्यार से मैम कहता है मैम बच्चे के लिए मैम दूसरा भगवान होता है मम्मी के बाद कुछ समय के बाद भगवा नंबर एक मैम हो जाती है भगवा नंबर दो मम्मी हो जाती है और अगर मैम ने कुछ कहा है और मम्मी के रही गरत है तो बच्चा घूल के देखता है कि तुम बताओगी मुझे वो बगवान है वो तो मेरी तो बच्चे को मेंपे भदवान जैसा भरोसा होता है शिर जब वो बड़ा लने लगता है 10, 11, 12, 13 साल का 13 की ये जाते आते बच्चों में जो biological changes होने शुरू होते हैं बड़े परिशान होते हैं पसो पेश में होते हैं कि ये क्या हमारे साथ हो रहे है हमारे जंदे की change हो रही है चाना कि उनको ऐसा लगने लगता है उस उम्र के जो hormones है वो उनको पेरेंट से दूर करते हैं क्योंकि उनको जिस तरह की आजादी चाहिए पेरेंट जानते हैं कि ये उम्र सही नहीं है तो पेरेंट्स रोकते हैं समझाते हैं फोन का यूस कम करो, इंटरनेट कम करो तुमारा दोस्त ठीक नहीं है तुमारी कमपने ठीक नहीं है, अच्छे दोस्त रखो ये करो, वो सब करते हैं उनकी मज़वरी है, उनको पता है कि ये उम्र फिसलने वानी है और बच्चों को लगता है कि मैं जहाँ जहाँ आजादी चाहता हूँ यही दो लोग मेरे दुश्मन है पता नहीं, ये डिजर्व नहीं करते हैं मुझे फिर वो पेरेंट्स जूट बोलना, छिपाना हर बच्चा उस उम्र पे जूट बोलना चुरू कर देता है कुछ बहुत प्यारे मासूम बच्चा को छोड़ दू मैं एक दो परसेंट, बाकि सब थोड़ा बहुत जूट तो बुरी रहते हैं कुछ ज्यादा शातिर हो जाते हैं इतना खतरनाग जूट बोलते हैं लाई डिटेक्शन टेस्ट कर वा लेंगे, तो भी नहीं पकड़ मैंगे इतना अच्छा जूट बोलते हैं क्योंकि वहाने सीख लिए दोस्तों से इसब करके और ये जो उम्र है 13 से 19 जो गैंग एज है जो दोस्त हैं, इनका असर इतना ज्यादा होता है और आपकी परस्नेलिटी कैसी है हर गैंग में चार पास लोग होते हैं, उनमेंसे एक मुखिया होता है उनका गैंग करनेता होता है जो थोड़ा सा एग्रेसिव है, डॉमिनेटिंग है, एसर्टिव है वो फैसले करता है सब के लिए, आपने डिजन मेकिंग का सवाल कुछा, इसी पर सो समझेंगे उसने कहा कि चलो सब फिल्म लेक्के आएंगे तो बाकी चार फॉलोवर्स होते हैं उचलते हैं, जी जी चलो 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 इन सब का सेल्फ रिस्पेक्ट का लेवन अलग-अलग है जो नेता है, उसमें सेल्फ रिस्पेक्ट बहुत ज्यादा है इतनी ज्यादा है कि वो दूसरों की सेल्फ रिस्पेक्ट के धजियां उड़ा देता है वो ये मान के चलता है कि मैं राजा हूँ जो मैं कहूंगो वही होगा और जो बाकी चार भेड़ बकरियां है जिन में confidence की कमी है assertive नहीं है submissive है दबू है, डर्पूख है वो बिचारे उसकी बात को follow करते है और ये जो चार है न, इन पे खत्रा बहुत ज्यादा है क्योंकि जो नेता है, वो पहले से बिगड़ा हुआ है वो habitual है कई चीजियों का और वो इन चारा को बोलता है आज हम सब ड्रक्स प्राई करेंगे पूशनी रहा है, बता रहा है अब इन चार में से एक ये मन में एक ही ना करो मम्मी ने उसको हजार बड़ समझाएगी बिटा ये मत करना वो पिचारा बोली नहीं पा रहा है घबराट हो रही है उसको बड़ी मुश्किल से मिम्याते हुए एक वाकि उसमें बोला में मियाना में बिल्ली की तरह से बोलना केट की तरह से बोलना उसने का यार मम्मी ने का था ठीक नहीं होता है अब उसके बड़ जोर से ठाका मार गा यह देखो मम्मी का बच्चा यह देखो मम्मी का बच्चा इसको दुद्दू पिलाओ, दुद्दू पिलाओ इसको बच्चा है, बच्चा है, यह तो बड़ा ही नहीं हुआ, यह तो मर्द ही नहीं बना अब तक हम तो मर्द हैं, हम तो बड़े हैं, हम तो ग्रोन अप है इस बच्चे के self-esteem, self-respect इतनी कम है कि डर जाएगा एकदम घबरा जाएगा तेन लोग बोलेंगे अरे कुछ नहीं होता अरे कुछ नहीं होता आजा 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 कुछ नहीं होता कर ले ठ्राई हम भी तो कर रहे हैं कर ले ठ्राई और इसी प्रेशर में मैं अपने बच्चे को के विले एक बात सिखाता हूँ बाकी पढ़ाई लिखाई तो मुझे पता है जिन्दगी में जब कोई करना चाहेगा करी लेगा इंटरनेट के दुनिया में गूगल के दुनिया में आप क्या मतलब मैं क्या पढ़ा दूँगा आपको टीशर क्या पढ़ा लेंगे सब गूगल पर उपलब दाएं सब ऑनलाइन अविलेबल है जो टीशर बना चाहरे हैं समझ लें अब टीशर का काम नौलिज देना नहीं है नौलिज आपसे ज्यादा आपसे बहतर गूगल पर है अब आपका काम उससे ज्यादा बढ़ा है क्या है अभी डिस्टस करेंगे मैं केवल एक बात पर फोकस करता हूँ कि मेरे बच्चे या आप लोग पियर ग्रूप प्रेशर से बच सके मैं खुद बचा था अच्छे से बचा था मेरे पेरिंट्स की भूमे का थी मैं जिस होस्टल में रहा उस होस्टल में लगबख सब ड्रिंग करते थे कॉलिज के दिनों में मैं नहीं करता था मुझे कभी ज़रोती ने लगए उस चीज़ के तो नहीं लगी तो नहीं किया अच्छי बच सिर्फ इतनी है मैं यह नही्ली के रहा कि ड्रिंक करना अच्छी बात ऑगी बोरी बात है मैं सिर्फ यह कहना चाह रहा हूं कि अगर चार लोग मुझे बच पर दबाओ डाले और मैं वानके दबाओ में आ जाएं ये ठीक नहीं मुझे ध्यान है कि हमारे होस्टल की नाइट समती थी फ्राइडे की रात है वार्डन साब छुट्टी पे हैं दस बारा लोग एक कमरे में बैठे हैं शराब की बोतल खोल ली है या बीर जो भी है सब का मन है पीने का मनलब एडल्ट्स हैं 18 प्लस के थे वो शहिद लीगलिए लाउड होगा उनके लिए मुझे नहीं पता और जो लोग नहीं पीना चाहते हैं उनको दबाव बना रहे हैं कि आ पी के दिखा मर्द है तो पी के दिखा बढ़ा होगे तो पी के दिखा जब भी कोई ऐसा दबाव बनाए न इतना भी दबाव में नहीं आना है जैसे भी बोले बढ़ा है तो पी के दिखा आपको बोलना है मैं इसको पी बिना ही बढ़ा हूँ मर्द है तो पी के दिखा मैं इसको पी बिना ही मर्द रहता हूँ तुम इसको पीके मर्द बनते हो हम ऐसी मर्द हैं भाई दोस्त नहीं है कि हमारा तो क्या बोलना है अगर तुम्हारी दोस्ती के लिए मुझे पीने ही पड़ेगी शराब तो मेरी दोस्ती के लिए तुम छोड़ दो नहीं सकते अजीब बात है भाई दोस्त क्या मैं ही तुम्हारे दोस्त हूँ तुम मेरे दोस्त नहीं हूँ तुम्हारी दोस्ती के लिए मैं ड्रक्स लेना शूब कर दो और मेरी दोस्ती के लिए तुम छोड़ दी सकते अगर तुम छोड़ दी सकते तो मैं ले नहीं सकता और दोस्ती अपनी जगा है हमेशा जान रखना भूल के भी कभी कोई ऐसी डिमांड मत करना जो दोस्ती की हदों से ज़्यादा जाती हो मैं साफ कह रहा हूँ मैं ड्रक्स के रास्ते पर नहीं जाऊंगा ये ये काम मैं नहीं करूंगा मुझसे दोस्ती रखनी है इन शर्तों के साथ रखो मैं किसे दवाव में न आया हो ना आउंगा इसको बोलते हैं Assertiveness अपनी शर्तों पे जीऊंगा किसी के दवाव में ने जीऊंगा जो गरत है गरत है नहीं करना है तो नहीं करना है एक शायर ने बड़ी अच्छी बात कही इश्क के बारे में लिक नियाह अपलाई होती है उसने कहा वो नहीं मेरा सही उससे मुहबत है तो है भाई किसे से मुहबत है नहीं हो पाया मेरा कोई बात नहीं वो नहीं मेरा मगर उससे महबत है तो है अब ये रस्मों और रिवाजों से बगावत है तो है अगर मैंने एक सही बत कह दी और वो रस्म रिवाज के खिलाफ है तो है, मैं क्यूं डरूंगा जो मुझे ठीक लगा, अपने एमान के मताबिक लगा मैंने कहा, रूआ करूँगा तो जो बात मुझे अपनी और से शुरुआत में कहने जी मैंने आपसे कही है और मेरा ख्याला कि आप, अगर आप सब बच्चों में से एक बच्चा भी मेरी बात सुनके गरत रास्ते पर जाने से रुख गया तो मेरा सिक्की माना धन्य हो गया मैं उसमें बहुत खुश हूँ उससे ज़्यादा मुझे कोई ज़रोत नहीं